प्रिय छात्रों और हमारे खास मित्रों आज एक बार फिर जेपियसी पीटी पेपर टू के एक मात्पूर्ण चिप्टर फर्स चिप्टर उस्सिलेबस का जारकन के इतिहास के अंदरगत सासन बेवस्था में मैं स्वरूप सर आपका स्वागत करता हूँ छात्रगन जैसा कि आपको मालू है जेपियसी पीटी पेपर टू का एक चिप्टर है जारकन के इतिहास के अंदरगत जनजातियों की शासन बेवस्था तो छात्रगन मैं बताया था कि जेपियसी पीटी पेपर टू का फर्स चिप्टर है जारकन के इतिहास से रिलेटेड शासन बेवस्था जिसके अंदरगत आपको साथ सासन बेवस्था पढ़नी है मुंडा सासन बेवस्था किसकी है तो ये मुंडाओं की है नागवंसी सासन बेवस्था किसकी है नागवंस की रजाओं की है पढ़हा पंचायत सासन बेवस्था किसकी है तो उराओं की है मांधी परगना सासन बेवस्था किसकी है तो ये संथालों की है मुंदा मान की सासर ब्यूस्था किसकी है तो हो लोगों की है भुकलो सोहर सासर ब्यूस्था किसकी है तो ये ख़डिया लोगों की है और एक है जातिय पंचायद जिसमें से बहुत सारे अनसुति जाती जन जाती और सदानों की ब्यूस्था है वो है जातिय पंचाइद विश्था चातरगन आपको यही साथ सासन विश्था पढ़नी है जिसके तहट 14 से 20 नंबर का प्रस्ण आपसे पूछा जाएगा जीपियसी प्लिम्स के पेपर 2 में अर्थाथ जारखन के समान निग्यान में एक इंपॉटंटन स्रिप्टर चातरगन मैंने इसमे से मुणडा सासन विश्था क्या है उसका कौन कौन सी प्रसुस्था क्याय है कौन अधिकारी कहां काम करता है किसकी क्या काम है इस सारी बाते मैंने लेक्चर के माध्यम से तद पर शाथ आपको नोटस भी लिखाया है मैंने बताया था मुंदा सासन ब्यवस्था जो है वो मुंदाओं की है और मुंदा सासन ब्यवस्था की परशाशन दिखा जाए तो एक परिवार से खूट से सुरू होती है और वो खूट परिवार जब एक खेती के लायक जमिन बनाता है तो उसे खूट कट्टी कहते हैं और जब उस खूट कट्टी जमिन पर एक पूरे परिवार का अधिकार होता है तो उसे खुट-कटी डार के नाम से पुकारते है और जब ये पूरा परिवार बड़ा हो जाता है तो गाउं का रूप ले देता है और उस गाउं के परधान को मुंड़ा कहते है और मुंड़ा गाउं के परसासे की काई की एक महतपून भूरी होता है उसे किंद्री भूमी का होती है यथ पी, उसकी सहयता हैतू पाहन और महत्व होते हैं जिसमेशे, अगर मुंड़ा के अपसिंस में सारे काम पाहन करते हैं, यथ पाहन एक धार्मिक गुरू है जिसे लगान मुक्त भूमि दे जाती है उस लगान मुक्तुमी को डाली कटारी के नाम से पुकारते हैं यदपी, वही पाहन जो धार्म गुरु होते हैं जब उनको भूत, परेत, आत्मा जब वे गाउं के लोगों के लिए भूत, परेत, आत्मा को भगाने का प्यास करते हैं तो उसके बदले जो उने खेत दी जाते हैं उसे भूत खेता के नाम से पुकारते हैं यद भी मातो कि सहायता है भी पन्भरा मातो इत्यादी भी अधिकारी होते हैं इसमें से जो मातो होते हैं उँ मातो सुचनाओं का आदान परदान करने का काम करते हैं ऐसे में ही जब ये गाओं की कुछ मातपून निर्ने अगर गाओं अस्तर पर नहीं हो पाता है तो परसासन के दूसरी सरोच कारपालेका, गिधायका, नायपालेका के रूप में पढ़हा काम करता है जिसके मुख्र को, प्रधान को पढ़हा राजा करते है बारा से बीस गाओं को मिलाकर एक पढ़हा बनता है और पढ़हा की सहायता है तो भी विभिन प्रकार के अधिकारी होते हैं दिवान, लाल, पांडे, ब्रादगंज, इत्यादिकारी होते हैं और इन अधिकारियों के महद्यम से पढ़हा पंचायत सहासन दरस्था काम करता है जो मुंडा की स्रोच इकाई है यद भी कहीं कहीं मुंडा सहासन दरस्था के अंदर गयत राज नाम की भी तिसरी इकाई, तिसरी यूनिट दिखाए पड़ती है जिसके राजा को, राज के परतासिक इकाई को, परधान को राजा कहते है यद भी देखा जाए, तो मुंडाओं की सहसन दरस्था का स्रोच इकाई पड़हा पंचायत सहसन दरस्था को ही बानी जाती है छातरगन, मैंने ही बताय था कि मुंडाओं के बाद नागवंसी सहसन दरस्था आरम हुआ, जो 64 इस्वी में हुआ और इसके नागवंसीों के पर्थम रादा थे, फनी मुकुट राए जिन्हों ने सुतियांबे को अपना कैपिटल बनाया देखा जाए, तो मुंडाओं ने, नागवंसीों ने मुंडाव सहसन दरस्था को ही उसी तरह सहसन को चलने दिया भले हैं उसका और बिस्तार कर दिया, नाम चेंज़ कर दिया आर्थात नागवंसीों ने भी गाउँ के अस्तर पर मुंडाओं को ही परधान रखा और दूसरा में, पसासने काय में, उन्हों न भी पढ़हा ही नाम दिया बस अंतर नहीं है कि पढ़हा के परधान को पढ़हा राजाना करकर मानकी कहा गया यद भी मानकी का भी नाम चिंद करके बाद में मानकी का स्थान पर उन्हें भूईहर सब्द का परियोग किया जो भूईहर लगान वसुलने का भी काम नागवंसों के लिए करता था बाद में मुगलों के दुआरा बेटिस के दुआरा जब उस पर हस्तिजेब किया गया तो इसके सारी प्रशासनी बिरस्था चल मरा गई चातरगन हम चल रहे थे नागवंसी सासनी बिरस्था पर हम बेरा नोट्स इसके पहले रकास में, हम नागवraj सासन द्यश्ता पर कुछ नोट्स को लिखा चुके थे उसी नोट्स को हम continue कर रहे हैं अर्थाद, चैप्टर नंबर 21 का जो B चल रहा था उसी 21 के B में, हम नागवन सी सासन द्यश्ता के कुछ points को लिखा चुके थे उसी points को हम continue कर रहे हैं ओके छात्रगन तो हमारा chapter चल रहा है वही नागवंसी सासन ब्यवस्था और उसी notes को continue किजिए और लिखिए नागवंसियों के काल में नागवंसियों के काल में भी नागवंसियों के काल में भी पूरु की कर ब्यवस्था मतलब पूरु की मतलब किसकी? मुन्डाओं की पूरु की कर ब्यवस्था भू ब्यवस्था पूरु की कर ब्यवस्था भू ब्यवस्था एवं सासन ब्यवस्था एवं शासन ब्यवस्था देखे मैं क्या लिखा हूँ नागवंसियों के काल में भी पूरु की कर ब्यवस्था भू ब्यवस्था और शासन ब्यवस्था सभी मुंडाओं की तरह ही सभी मुंडा सासन ब्यवस्था की तरह ही चलते रहे मुंडा सासन ब्यवस्था की तरह ही चलते रहे चलते रहे उसे में यद पी सुलहुई सताब्दी के बाद मुगलो के हस्तचेप किस पर? नागवनसी सासन बेवस्ताप पर मुगलो के हस्तचेप के कारण? नागवनसी के सासन बेवस्ता में मुगलो के हस्तचेप के कारण यद पी सुलहुई सताब्दी के बाद मुगलो के नागवनसी के यद मुगलो दुआरा नागवनसी के सासन बेवस्ता में परिवर्तन होना आरंभ हो गया यद पी सुलहुई सताब्दी के बाद मुगलो के हस्तचेप के कारण नागवनसी के सासन बेवस्ता में परिवर्तन आना प्रारण हो गया बेर बेर इपोर्टन नेक्स्ट पॉइंट मुगलो के हस्तचेप से मुगलो के हस्तचेप से अब नागवनसीयों ने नजराना एक तरह से देख बोला जायतो कर ही हुआ अब नजराना देना आरंभ कर दिया जिसे अब मुगलो के हस्तचेप से नागवनसीयों ने अब नजराना देना आरंभ किया जिसे माल गुजारी कहा गया माल गुजारी टैक्स जिसे माल गुजारी कहा गया कहा गया next point सन सुल्ल सु सुल्ल में सुल्ल सुल्ल इसी में सन सुल्ल सु सु इसी में नाग संसी रह जाओं के दुएरा सन 1616 इसी में नागवंसी रजाओं के दुआरा माल गुजारी ना देने के कारण सन 1616 में नागवंसी रजाओं के दुआरा माल गुजारी ना देने के कारण नागवंसी महराज दुर्जन शाल नागवंसी महराज दुर्जन साल को जहांगिर ने 12 वर्ष तक गौलियर के किले में कैद रखा 12 वर्ष तक गौलियर के किले में कैद रखा कैद रखा नेक्स पॉंट पश्चाद इस्ट इंडिया कंपनी को या अंग्रेजों को 1765 इस्ट में बक्सर यूद के पश्चाद इस्ट इंडिया कंपनी को बिहार बंगाल और उडिशा की दिवानी मिलने के पश्चाद नागवंसि मिलने के पश्चाद नागवंसिये सासक पटना काउंसिल के परती उतरदाई हो गए पटना काउंसिल के परती उतरदाई हो गए पटना कॉंसिल के परती उतरदाई हो गए मतलब अब सारा कर कहां देने लगे अंग्रेजों को देना परारम कर दिया नेक्स्ट पॉइंट लाट कार्णवालिस के दौरा 1793 इस्वी में लाई गई अस्थाई बंदुबस लाट कार्णवालिस के दौरा नेक्स पॉइंट में है लाट कार्णवालिस के दौरा 1793 इस्वी में लाई गई अस्थाई बंदुबस्त व्योस्था प्राचिन काल से चली आ रही प्राचिन काल से चली आ रही मुन्डाओं और नागवंसियों की सासन गर्ष्था को लगभग तहस नहस कर दिया लगभग तहस नहस कर दिया समान गर्ष्थ से नागवंसियों की सासन गर्ष्था गर्ष्था का समान गर्ष्थ से नागवंसियों की सासन गर्ष्था तंत्र का पर्मुक पर्मुक तत्कालिन राजा ही हुआ करता था राजा ही हुआ करता था एक तरह से राजा अंतिम न्याले था एक तरह से राजा अंतिम न्याले की भाती काम करता था नेक्स्ट पॉइंट नागवंसी राजाओने अपनी नागवंसी राजाओने अपनी पर्षासनिक और शुरच्छा के दिश्च्टे से नागवंसी राजाओने अपनी पर्षासनिक और शुरच्छा के दिश्च्टे कौन से समय समय पर समय समय पर राजधानी परिवर्थन करते रहे जो इस प्रकार है जो इस प्रकार है एक तरफ कॉलम मनाईए नागवंसी राजा और एक तरफ बनाईए राजधानी ऐसे बनाईए जो इस प्रकार है दो कॉलम बनेगा नागवंसी राजा राध्धानी नागवंसी में लिखिये फर्स्ट या सिर्फ नाम दिजिए फनी मुकुट राए फनी मुकुट राए राध्धानी कहा मनाया? सुत यामबे सुत यामबे फनी मुकुट राए का कैपिटल है सुत यामबे नेक्स्ट परताप राए राजा है परताप राए परताप राए राधानी मनाया? चुटिया चुटिया अब भी जगह है राची में एक जगह चुटिया नेक्स्ट भीम कर्म नेक्स्ट है भीम कर्ण राजा का नाम है राधा ने बनाया खुखरा खुखरा next दुर्जन साल राधा ने बनाया दोईसा दोईसा next यदुनात्सा यदुनात्सा राधा है राधानी बनाये पाल कोट पाल कोट next जगनात जगनात सादेव सादेव ने इस जगनात्सादेव राधानी बनाये इसा लिकते हैं अश्चेप रिखे जाते हैं जगनात्सादेव इसमें लिखे पाल कोट बनाये इसनी बनाये इसनी देन बहुरो नेक्स दिखें प्रताब उदेनात सहदेव रतुगण को है कि प्रताब उदेनात सहदेव ने राधधानी बनाया कुसको बनाया रातुगण को रातुगण को रातुगण को राजधानी बनाया छात्रगन नमबर थार्ड लिखिये आपनों हेडिंग दीजिए नमबर थार्ड पढ़हा पंचायत सासन ब्योस्ता पढ़हा पंचायत सासन ब्योस्ता पढ़हा पंचायत सासन ब्योस्ता पढ़हा पंचायत सासन ब्योस्ता नमबर थार्ड हेडिंग दीजिए आप लोग सासन ब्योस्ता कर तिसरा पॉइंट है पढ़हा पंचायत सासन ब्योस्ता और इसमें लिखिये आप लोग फर्स्ट पॉइंट है पढ़हा पंचायत सासन ब्युस्था का सम्मंद उराउं जन्जाती से है यह चातरगन आपको ऐसे लिख सकते है कि उराउं जन्जाती समुदाय की सासन ब्युस्था को पढ़हा पंचायत सासन ब्युस्था कहते है या आप यह लिख रहते हैं भी कि पढ़हा पंचायत सासन ब्युस्था का समंद उराउं जन्जाती सम्मू से है आगले की उसी में जिनकी सासन ब्योस्था दो अस्तरों पर कार करती है टू अस्टेज पर दो अस्तरों पर काम करती है ग्रामिन अस्तर पर गाँ पंचायत और पढ़ा अस्तर पर गाँ पंचायत और पढ़ा अस्तर पर पढ़ा पंचायत पढ़ा पंचायत ग्रामिन अस्तर पर गाउँ पंचायत और पढ़ा मतलब उससे बड़ा अस्तर पर पढ़ाँ पंचायत नेक्स्ट पॉइंट गाउँ पंचायत यह गाउँ पंचायत की सासन ब्युस्था में महतो, पाहन, एवं भंडारी महतो, पाहन, एवं भंडारी महतो, पाहन, एवं भंडारी भंडारी मुक्य भुमी का निभाते हैं यह भाते हैं यद भी महतो का सहयोगी यद भी महतो का भी सहयोगी होता था जिसे मान्जी यद भी महतो का भी सहयोगी होता था जिसे मान्जी कहते हैं जो पंचायती आदेशों को लोगों तक जो पंचायती आदेशों को लोगों तक पहुंचाने का काम करता है तो शातरकन आपने ये देखा कि पढ़ा सासन ब्यूस्था जो उराओं की सासन समुदाय की ब्यूस्था है या उराओं की समुदाय की सासन ब्यूस्था को पढ़ाओं पंचायत सासन ब्यूस्था कहते हैं और ये उराओं के साथ में गर्ज़ था दो अस्तरों पर काम करते हैं दो लेबल पर एक ग्राम लेबल पर और एक बड़े लेबल पर ग्राम से बड़े गाउं लेबल पर मुकरूप से परुख भीवा निवाते हैं महतो पाहन भंडारी अर्थात गाउं अस्तर पर गाउं पंचायद के पर्मुक को महतो कहते हैं और यद पी महतो का भी कोईन को सहीयोगी होता था जिसे माजी कहते हैं यद पी महतो पाहन और भंडारी ही गाउं अस्तर पे मुक्विनाद भूमे का निभाते थे अर्थात उराउं की सासन ब्युस्था में गाउं के परधान को महतो कहते थे पाहन एक पकार का धार्मिक कारियों को देखरे करता था सभालता था पुजारी था और भंडारी सुचनाओं का आदान परधान करने का काम करता था यद पी महतो का भी कोईन कोई था जिसे मांजी के नाम से पुकारी जाती है बात में जब इगाउं बहुत बड़ा हो गया तो पढ़ा कर उप ले लिया पढ़ा ओके साथ अगन तो भी लिखिये नेक्स्ट पॉइंट महतो महतो ग्राम पंचायत का प्रधान होता है महतो ग्राम पंचायत का प्रधान होता है ग्राम पंचायत का प्रधान होता है यहापद वानसानुगत तथा द्यस्टता जो सबसे बड़ा है यहापद वानसानुगत और द्यस्टता के सिधान पर काम करता था यहापद वानसानुगत और द्यस्टता जो सबसे बड़ा बेटा होगा यह पर वान सनुगत और जश्टता के सिधान पर कार करता है कार करता है Next point पाहन गाउं का पुजारी होता है जिसका कारकाल पाहन गाउं का पुजारी होता है जिसका time period तीन वर्ष इसका कारीकाल तीन वर्ष का होता है अर्थात परतेक तीन वर्ष में सर्हूल के दीन नए पाहन का चुना होता है निक्स्ट पॉइंट भंडारी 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 कम्मु की काम गाउं के संदेश वहग गाउं के संदेश वहग या या सुचनाओं के आदान परदान में मुक्भूमे का निभाता है निभाता है लेक्स्ट पॉइंट गाउं पंचायत गाउं के अंद्रूनी विवादों का निप्टारा करती है प्रन्तू प्रन्तू एक से अधिक गाउं के बीच प्रन्तू एक से अधिक गाउं के बीच बिवाद का निप्टारा निप्टारा पढ़ा पंचायत में ही होता है पढ़ा यहां पढ़ा पंचायत में ही होता है होता है निक्स्ट पॉइंट गाउं के संक्या जब अधिक हो जाती है तो कई गाउं को मिलाकर गाउं के संक्या जब अधिक हो जाती है तो कई गाउं को मिलाकर पढ़हा का निविमान होता है जिसके परमुक को पढ़हा राजा कहते है पढ़हा राजा कहते है और ये पढ़हा पंचायत और ये पढ़ा पंचायत तीन अस्तर पर थी अस्तेज पर तीन अस्तरों पर बिभक्त होती है और ये पढ़ा पंचायत तीन अस्तरों पर बिभक्त होती है बिभक्त होती है नेक्स्त पॉइंट पढ़ा का भी अपना एक पंचाइत होता है जो पढ़ा पंचाइत कहलाता है कहलाता है और इस पंचाइत में और इस पड़हा पंचायत सासन ब्योस्था में पड़हा राजा, दिवान और मंत्री पड़हा राजा, दिवान और मंत्री पड़हा राजा, दिवान और मंत्री मुख्य भूमी का निभाते हैं पड़हा राजा का सहायक, दिवान सलाकार की भूमी का पड़हा राजा का सहायक, दिवान सलाकार की भूमी का इड़हा राजा का सहायक, दिवान सलाकार की भूमी का मंत्री पड़हा राजा का सहायक, दिवान, सलाकार की भूमी का मंत्री सलाकार की भूमी का मंत्री तथा संदेश वाहक का काम तथा संदेश वाहक का कारे और भी सहाता करने वाले हैं, तथा संदेश वाहक का कारे कोटवार कोटवार तथा संदिश्वाह का कारे कोटवार कोटवार करता है एवं पढ़ा पंचायत अस्तर पर एवं पढ़ा पंचायत अस्तर पर बैठक की बेवस्था बैठक की बेवस्था और खान पान की भुमिका और खान पान की भुमिका एका दिकारी है उसका नाम है पैन भरा भुमिका पैन भरा करता है पैन भरा करता है नेक्स पॉइंट पढ़ा पंचायत में दिवान पढ़ा पंचायत में दिवान एक प्रकार से पढ़ा सासन बेवस्था में पढ़ा पंचायत में जो दिवान है पढ़ा पंचायत में दिवान पढ़ा पंचायत में दिवान एक परकार से सासन बेवस्था में सरोच न्याले की तरह कारी करता है सरोच न्याले अज़ सुप्रीम कोड सरोच न्याले की तलाकार करता है यद पी पढ़हा राजा का निर्ने ही अंतिम होता है निक्स्ट पॉइंट पढ़हा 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 पढ़ह पढ़ाओं और पुरुष पढ़ा पंचायत की सबसे मतपून बात है कि पढ़ा पंचायत की सबसे मतपून बात है कि पंचायत की कारवाही में महीला और पुरुष दोनों की भागिदारी पाटिसिपेट दोनों की भागिदारी होती है उसी में पढ़ा राजा का मनुनेयन चुनाओं के दुआरा होता है देखिए यहां पर वानसानुगत नहीं है पढ़ा पंचायत में जो राजा बनेगा मतलब पढ़ा राजा का चुनाओं पढ़ा राजा का मनुनेयन चुनाओं के दुआरा होता है यहां पर वानसानुगत नहीं है अता इसे भारत की पर्थम गन्तांत्रिक अता इसे भारत की पर्थम गन्तांत्रिक ब्योस्था कहा जाता है इसे भारत की पर्थम गन्तांत्रिक ब्योस्था कहा जाता है निक्स्ट पॉइंट पर्था पंचायत सासन ब्योस्था में पाहन को दी जाने वाली भूमी पहनई भूमी कहलाती थी पढ़ा सासन ब्योस्था में पाहन को दी जाने वाली भूमी पहनई पाहन से हो गया पहनई भूमी कहलाती है जो गाओं का धार्मिक प्रधान होता है होता है और यह पद किसी साधी सुदा बेक्ती को ही दी जाती है और यह पद साधी सुदा किसी बेक्ती को ही दी जाती है चात्रगन अभी तक हम लोगों ने मुंदा सासन ब्योष था, नाग वंसासन ब्योष था, पड़हा सासन ब्योष था का जिक्र किया चात्रगन, हम नेक्स कلاس में हादिर होंगे मांजी परगना सासन ब्योष था, जो संथालों की अपने एक मात्रपून परसासनिक ब्योष था है, हम देखेंगे इसमें, ये किन किन अस्तरों पर काम करती है, किसका क्या परधान है, किसकी क्या गूमिका है, किसका क्या रूल है प्रसासनिक ब्योस्था में और हम ये भी देखेंगे कि उस ब्योस्था में कहीं कोई बदलाव आई या नहीं आई छातरकरन नेक क्लास में हम हाजिर होंगे मान की परगना सासन ब्योस्था किसकी है संथालो की है ओके थाइंक यू